प्यारी खान की अकुवाई में आगामी दोग सपाथ चुनाव में प्यारी खान ने कहा कि मुस्लिन समाज की बहान निकाला होगा तब ही हम अपनी ताकत से हर दर को छिता सकेंगे जब तब अपनी ताकत नहीं दिखांगे समाज पिच्छर ताई जाएगा खान ने कहा कि नितिन कड़करी वो शक्स है जो आपका वोट नहीं मिलने पर भी आपका कांग करते हैं लेकिन सूच ये जब आप उन्हें अपना वोट दिंगे तो उन्हें भीतर से जो खुशी मिलेगी वो सबसे एहम होगी मुसल्मानों के इशू पर बात हुई जो मुसल्मानों को इतने सतर सालों से जो पार्टिया चल कर रही थी बस उसी से जगाने के लिए और मुसल्मानों को मुसल्मानों का हग दिलाने के लिए है उनको जो बेदार नीन में जो सोए है उससे हम उनको जगाने है बाकी ऐसा देश में तुम भी कुछ न कुछ चीजों के भागीदार हो करके। तो ऐसे मैंने मुसल्मानों के उनके थुरों कई काम करवा दी। अब जाके मुसल्मान जो कौम है वो जाग रही है और उनको विश्वास हो रहा है। तो जैसा ताजवा का काम हो उससे मुसल्मानों को बहुत सारा विश्वास हुआ है। मुसल्मों के लिए लाइबरेरी के लिए 20 करोड रुपे गटकरी सामने इनको क्या बलते परविन धटके जी को बोलके दिलवा दिए। उसके बाद एक कबरस्तान था यहां पर उसको सवा करोड रुपे दिलवा दिए। उसके बाद क्या बलते तुम्हारा जो गोरे वाड़ा में पांच इकड़ जमीन वो दिलवा दिए। ताजवा को पानी का टंके दिए। मुसल्मानों के लिए एंबुलेंस दिए। मुसल्मानों की वहां हालात बस्षे बत्तर है हमारे मुसलिम कारे करता भी बहुत अच्छे अच्छे करता है लेकिन उनका एक फोटो एक बैनार एक वोस्टार उनको चेयर पे तक बिठाने को तयार नहीं है तो मेरी लड़ाई उनके भी तरफ से अच्छे अच्छे कॉंग आपने बच्छों को एजूकेशन देना चाहता अपने बच्छों के हम करना जाता उनको विक्सित होने के लिए मुसलिम समाज काम कर रहा है इससे पहले आपने इतनी मिटिंगे कभी आप ने देखे नियुँगा पहली बात मुसल्मानों के पास जाते ही नहीं ते कोई उनक जिसने आपको वोट दिया था आप बता ही एतने सारे खड़े पास साल में आपको कभी किसी ने आके पूछा है इससे पहले जो दिये थे आपने वोट तो कोई पूस्ता नहीं इसे वोट ले ले लेते चले जाते और हमको वैसे ही छोड़ देते तो आप मुसलमान जाक चुका बैटक में उपस्तेत सारंग गड़करी ने भी उपस्तेत लोगों से समवासाता और कहा कि पार्टी परिसर में कई समस्या है जिस पर ध्यान दिया चारा है पिछे की इसमें ये आने वाले साल बर में वो भी सौल हो जाएगा असा मुझा लगता है और मैंने वो आश्वासन भी दिया और मुझे विश्वा सकी वो होगा इस दोरान मज़द एदकाम मुसलिम कप्रिसान परिसर के स्तान ये लोगों ने अपनी समस्या आई रखी लोगों ने इस बार नितिन कड़करी को लेकर सकरात्म प्रतिक रिया दी और फारी वोटों से चितान का विश्वास जताया में यहां पर मसला हुआ था मजडित का जब कंस्रक्शन शुरू था हाइट एंचन लाइन आज भी आपको दिखती है टावर है जो ऐसा स्ट्रेट था जिसके कारण मजडित तामीर नहीं हो सकती थी काम रुख गय था आठ डिन काम रुका हुआ था जब मुझे पता चला मे मेले मीटिंग में उन्होंने मुझे बुला कर बोला कि कि क्या मैटर है तिरौ जबकि मैं उनके साथ मुम अलबार यृपर दो मैना रहा था इसलिए करीबिया मेरी हो गी सहाब से तώ जो जो मैने सहाब को बता है कि सर ऐससाब इसे विए हैं तो सामने पांच मिनित नी लगा यहाँ पे बोलते है कि सहाँ भ्रिम बायरों मारकेट और पार्केंग जोंडीया था शुजन दीन्व और उन्हुनों लेकर में अमारे में मक्सद हुआ कले मुंद से खरेखें महारे लिक्त Service तो वहाँ पर उन्होंने मटन और फीश मार्केट का प्रोजेक्ट लाया हुआ है तो हमने उसके अगेंज भी साब से मिटिंग की साब ने साब के पीए ने जोशी साब ने काड़े साब ने विशे को समझा जो आर्खिटिक्टिक्चर थे चिजगरे साब उन्होंने ड्रॉइ लगने की कारण हो थोड़ा रूका हुआ है लेकिन हम आचर सिंता के बाद में फिर अप्रोच करने हो ले अभी जैसे सारंगसर को पता है सारंगसर ने बोला है कि यह विशे मुझे पता है एक बार फिर और हम उनसे टच करेंगे और अपना प्रॉब्लम सौल करेंगे और हम मेटिंग आपने जो वह स्टार्ट से साथ कवर करेंगे आपने तो कवर करने के बाद इसरेल देखा हुआ कि एक मुझबत है और यह मुझबत उस वैक्ति के लिए जिसके लिए मिटिंग अरेंज की गई थी यह आपने देखा हुआ पब्लिक क्योंकि दिन बार रोजा रख के अफ्तारी करने के बाद में नमाज खुल तरह भी पढ़ने के बाद में आज लगबक 11.30 बजरे होंगे तो अगर एक मुझबत नहीं रहती जिनके लिए मिटिंग अरेंज की गे ती यह पब्लिक इतने दिर नहीं बैठती है और यह चीज़ अभी तो हंड़ेट परशन स सब्सक्रीत के लिए क्वे engineers के लिए और क्या करेंगा अरप्लय और समाज में भी होची है पीसे छोड़ा सां बीजर का का कारे करता हूं नाकपूर शरका बिर रिपोर्ट इन बेसेन दिवस